Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.
Now question 21 is define 1 kilowatt hour. 1 kilowatt hour को आपको डिफाइन करना है। ये कमर्शियल यूनिट होती है आपकी, तो मैं बता दूं 1 kilowatt hour is the amount of electric energy. ये अमाउंट है इलेक्ट्रिक एनर्जी का जो कंज्यूम किया जाता है बाय 1000 वाट की इलेक्ट्रिक अप्लायंस से। 1000 वाट की पावर वाली इलेक्ट्रिक अप्लायंस जो एनर्जी कंज्यूम करती है 1 आवर के अंदर, वो एनर्जी क्या होती है? 1 kilowatt hour when operated for 1 hour. और जैसा आप जानते हैं कमर्शियल यूनिट है एनर्जी की, 1 किलोवाट आवर जूल में कितना होता है? 3.6 into 10⁶ joule होता है। अब एक न्यूमेरिकल है यहाँ पे, a man whose weight is 500 newton, 500 newton का वेट है, moves up 15 step each of height of 15 centimetre. 15 step move करता है, हर एक स्टेप की हाइट 15 सेंटीमीटर है और 40 सेकंड में ये सारा काम हो रहा है। Calculate the power used in climbing those stair. कितना पावर लगा है स्टेयर को क्लाइंब करने के लिए। तो सी सबसे पहले यहां पर फोर्स कितनी दी है, फोर्स की अगर मैं बात करूं तो 500 न्यूटन है। अगर हम यहां पे बात करें टाइम, तो टाइम कितना है? 40 सेकंड है। और अब यहां पर हम डिस्टेंस यानी हाइट कितना आपने किया है, तो हाइट की अगर बात करें 15 सेंटीमीटर के 15 स्टेप हैं, तो ये कितना आ गया 225 सेंटीमीटर, बट मीटर के अंदर कितना आ जाएगा 2.25 मीटर, 100 से डिवाइड करके। आप जानते हैं कि पावर क्या होती है, power is nothing but work done upon में टाइम, और वर्क डन को हम फोर्स इंटू एच करके लिख सकते हैं, F into H, force into displacement, displacement यहाँ पे हाइट के अकॉर्डिंग हो रहा है तो F into H by T। ये कितना हो जाएगा, फोर्स हो जाएगा 500 इंटू 2.25 अपॉन में 40, ये आपका आ जाएगा। 0 से 0 कैंसिल आउट करा दीजिए। अब आप क्या करा देंगे, यहां पर मैं 50 की मल्टीप्लाई 2.25 में कराऊंगा तो 22.5 इंटू 5 अपॉन में 4, that comes out to be 5 से 5 यहां पर हो जाएगा 25 कैरी 2 5 2 10 12 कैरी 1 5 2 10 1 13 अपॉन में 4। अब 4 से डिवाइड कराएंगे तो 4 3 जा यहां पर आ जाएगा, 4 3 जा यहां पर 12, then 1 2, then 4 3 जा 12 एंड then उसके बाद यहाँ पे 4 1 जा 4 एंड then 1 बचेगा, तो 1 के लिए जब आप ले लेंगे तो 4.825, तो 33.25 वाट इतना जो है ये पावर आएगी।